नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो को आप पूरा एंड तक जरूर देखिए, आपके लिए काफ़ी कामगार एप्लीकेशन लेकर आया हूं। दोस्तों अगर आपको पैसों की ज़रूरत है और आपके पास पैसे कहीं से आ नहीं रहे हैं, आपको सैलरी नहीं मिली है, पेमेंट नहीं मिली है, लेकिन पैसों की आपको सख्त ज़रूरत है, तो ऐसे में आप तरह तरह के loan एप्लीकेशन ढूंढते हैं। लेकिन दोस्तों अधिकतर जो loan कंपनियाँ हैं वो आपको छोटी रकम के बदले काफ़ी ज़्यादा जो है यहाँ पर ब्याज वसूल लेती हैं। आपने चार हज़ार रुपये का loan लिया तो आपसे एक हज़ार रुपये, डेढ़ हज़ार रुपये तक ब्याज भी ले लेंगे। तो ऐसे में दोस्तों आज आपके लिए एक बहुत बढ़िया गुड न्यूज़ है, क्योंकि मैं एक ऐसे एप्लीकेशन के बारे में आपको बताने वाला हूं जहां पर आपको पाँच सौ रुपये से लेकर छह हज़ार रुपये तक की loan लिमिट आसानी से मिल सकती है और वो भी बिल्कुल इंटरेस्ट फ्री। जी हाँ दोस्तों, इंटरेस्ट फ्री, आपको एक भी रुपये ब्याज नहीं देना है, एक महीने बाद आपको उसे चुकाना है। यानी कि दोस्तों आपको इस एप्लीकेशन के जरिए पाँच सौ रुपये से लेकर छह हज़ार रुपये तक की loan लिमिट मिल जाएगी, जिसे आप कहीं पर भी स्कैन करके यूज़ कर सकते हैं। और दोस्तों आपको इसके लिए एक भी रुपये ब्याज नहीं देना है, जीरो परसेंट इंटरेस्ट है, यानी कि बिल्कुल इंटरेस्ट फ्री है और आपको एक महीने के लिए मिल जाता है ये loan. तो दोस्तों इस वीडियो में बने रहिए पूरा एंड तक, इसका पूरा प्रोसेस जानने के लिए। चलिए आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। प्लीज इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखते रहिए। ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को Subscribe जरूर कर लीजिए।
तो दोस्तों इस एप्लीकेशन का नाम है freo pay, जहां से आपको बिना ब्याज के एक महीने के लिए पाँच सौ रुपये से लेकर छः हज़ार रुपये तक का loan मिल जाएगा बड़े ही आसानी से। तो दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं पाँच लाख से ज़्यादा डाउनलोड्स हो चुके हैं, मात्र बत्तीस एम बी का एप्लीकेशन है और थ्री पॉइंट नाइन की रेटिंग है। तो इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहाँ से आप इसे इंस्टॉल कर सकते हैं। तो लिंक पर क्लिक करते से ही आप प्ले स्टोर पर आ जाएंगे, यहाँ इंस्टॉल बटन पर क्लिक कर देना है और अपने मोबाइल डिवाइस पर इस एप्लीकेशन को सबसे पहले इंस्टॉल कर लेना है। जैसे इंस्टॉल हो जाता है इसे ओपन कर लेना है और यहाँ गेट स्टार्टेड बटन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर दोस्तों आपको सबसे पहले अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है। ध्यान रखिए जो आपके इसी मोबाइल पर जो नंबर है वही नंबर ही एंटर करना है। तो मैं सबसे पहले अपना मोबाइल नंबर एंटर कर लेता हूँ। उसके बाद सेंड ओ टी पी बटन पर क्लिक करेंगे, जहाँ हमारे दिए गए मोबाइल नंबर पर एक ओ टी पी आएगा, वो ओ टी पी यहाँ पर ऑटोमेटिक फिल हो जाएगा। देख सकते हैं ऑटोमेटिक फिल हो चुका है यहाँ पर। उसके बाद हमको अपना जो है ईमेल एड्रेस यहाँ पर लिंक करना है, तो यूज़ करना है जो भी ईमेल एड्रेस आप एंटर कर सकते हैं, या तो फिर लिंक यूजिंग जीमेल इस बटन पर क्लिक कर सकते हैं, या फिर लिंक यूजिंग फेसबुक, जो आप चाहें वो कर सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पर लिंक यूजिंग फेसबुक कर लेता हूँ। देखिए उसके बाद आपके दिए गए ईमेल आईडी पर जो है एक लिंक आया होगा, तो आपको अपना ईमेल चेक कर लेना है। तो देखिए इस तरीके से freo pay का एक ईमेल आएगा जहां पर लिंक दिया होगा। तो यहां पर वेरीफाई now button पर क्लिक करके हमको सबसे पहले अपना ईमेल आईडी जो है वेरीफाई करना है। तो आप कोई सा भी इंटरनेट यहाँ पर ब्राउज़र सिलेक्ट कर सकते हैं वेरीफाई करने के लिए, जिसके बाद यहाँ पर जो है ये वेरीफाई हो जाएगा।
तो देखिए यहाँ पर वेरीफाई हो चुका है हमारा ईमेल आईडी। अब हम वापस आते हैं freo pay एप्लीकेशन में। तो यहाँ पर देखिए कांग्रेट्स you are in लिख कर आ गया है। अब ये हमसे कुछ परमिशन मांग रहा है तो अलाउ कर देते हैं और अलाउ बटन पर क्लिक कर देते हैं। यहाँ पर दोस्तों अब आपको अपने कुछ पर्सनल डिटेल्स एंटर करनी है, जैसे कि आपको अपना पैन नंबर एंटर करना है, आपका नाम जिस तरीके से पैन नंबर में है, आपका डेट ऑफ बर्थ जैसा पैन में है, और प्रेजेंट पिन कोड अभी आप जहाँ रह रहे हैं वहाँ का पिन कोड एंटर करना है। उसके बाद चेक एलिजिबिलिटी बटन पर क्लिक करना है। तो देखिए मैंने सारी डिटेल एंटर कर ली है। अब चेक एलिजिबिलिटी बटन पर क्लिक करते हैं और देखते हैं यहाँ पर हमें जो है क्या मिलता है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों मुझे पूरे दो हज़ार रुपये का loan लिमिट मिल गया है और जिसे मैं यूज़ कर सकता हूँ कभी भी किसी भी वक्त और पूरा इंटरेस्ट फ्री रहेगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं you are eligible for FreoPay postpaid limit of rupees two thousand absolutely interest free. तो यहाँ पर दोस्तों कंटिन्यू बटन पर क्लिक कर देते हैं और उसके बाद सेटअप अकाउंट बटन पर क्लिक कर देते हैं। यहाँ पर दोस्तों हमको सबसे पहले एक सेल्फी लेना होगा, तो सेल्फी में टेक सेल्फी बटन पर क्लिक करते हैं और अपना एक सेल्फी ले लेता हूं मैं। और जैसे ही ये ग्रीन हो जाता है हम इसे क्लिक कर देते हैं। उसके बाद सिंपली सबमिट बटन पर क्लिक कर देते हैं। यहाँ पर दोस्तों सेल्फी ले चुके हैं। अब हम activate freo pay account button पर क्लिक करेंगे और अलाउ कर देंगे। यहाँ आपने जो मोबाइल नंबर दिया था उस सिम को सिलेक्ट कर लेना है और confirm my mobile number button पर क्लिक कर देना है। तीन स्टेप में यहाँ पर जो है प्रोसेसिंग लेगा और आपका मोबाइल नंबर वेरीफाई किया जाएगा। प्रोसेसिंग लेने के बाद सेट ऐप पासकोड बटन पर क्लिक करेंगे और एक पिन सेट कर लेंगे। एक तरह से समझ सकते हैं ये ए टी एम पिन की तरह आप यहाँ पर सेट कर सकते हैं इसी freo pay अकाउंट के लिए। तो हम सेटअप कर लेते हैं और नेक्स्ट करेंगे, फिर कंफर्म करेंगे, फिर सेट एच पासकोड बटन पर क्लिक कर देंगे। तो जैसा कि दोस्तों मैंने शुरुआत में ही आपको बताया था कि जो भी आपको loan लिमिट मिलेगी वो लॉक होती है, उसे अनलॉक करना पड़ता है। अनलॉक करने के लिए क्या करना होगा, आपको अनलॉक now button पर क्लिक करना होगा, तभी जाकर आपकी loan लिमिट आप यूज़ कर पाएंगे। तो यहाँ पर instant K Y C, continue instant K Y C button पर क्लिक करना होगा। यहाँ पर दोस्तों उसके बाद आपको इंस्टेंट के वाई सी करना होगा। अपना आधार नंबर एंटर करके कैप्चा कोड एंटर कर लेना है और सेंड ओ टी पी बटन पर क्लिक कर देना है। जिसके बाद आपके आधार में रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओ टी पी जाएगा। अगर आपके आधार में मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो नीचे स्क्रॉल करेंगे तो Aadhaar not linked with mobile number आप देख सकते हैं। अपलोड के वाई सी फोटो, आप यहाँ से अपने आधार की फ़ोटो अपलोड करके भी के वाई सी कर सकते हैं। तो चलिए हम upload K Y C photo button पर क्लिक कर देते हैं।
और आधार कार्ड या वोटर आईडी, आप इनमें से जो भी हो सिलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं आधार कार्ड सिलेक्ट कर लेता हूं और यहां पर कंटिन्यू बटन पर क्लिक कर देता हूं। तो यहां पर देखिए अपलोड आधार फ्रंट, तो इस पर सिंपली क्लिक कर देना है और आपके पास अगर गैलरी में है तो उसे सिलेक्ट कर सकते हैं, नहीं तो डायरेक्टली कैमरा से खींच सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए हमने फ़ोटो खींच लिया है। क्लिक बैक ऑफ आधार करते हैं। अब यहाँ पर बैक साइड का खींचना है तो यहाँ पर फ़ोटो खींच लेते हैं और वेरीफाइंग your आधार लिख कर आ रहा है। सबमिट बटन पर क्लिक करते हैं, अपलोड कर देते हैं। यहाँ पर देखिए वेरीफाइंग your ID लिख कर आ रहा है, ये प्रोसेसिंग में लेगा कुछ समय। तो दोस्तों जैसे ही आप के वाई सी कर लेते हैं ये अनलॉक हो जाता है और स्कैन एंड पे का ऑप्शन अवेलेबल हो जाता है। यहाँ पर क्लिक करके आप अपने लिमिट को यूज़ कर सकते हैं किसी भी क्यू आर कोड को स्कैन करके। फिलहाल मुझे इसकी ज़रूरत नहीं है, इसलिए मैं कहीं पर भी इसे क्यू आर कोड में यूज़ नहीं कर रहा हूँ। लेकिन आपके यहाँ पर जैसे ही अनलॉक हो जाती है तो आप कहीं पर भी क्यू आर कोड में स्कैन करके इसे यूज में ले सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपको और एक चीज़ देखने को मिलेगा, अर्न रुपीज़ फिफ्टी। अगर आप अपने दोस्तों यारों को किसी को रेफर करते हैं, एक व्यक्ति को रेफर करते हैं तो पर पर्सन पर रेफर में आपको fifty rupees freo pay cash मिल जाता है। तो दोस्तों इस तरीके से आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं freo pay एप्लीकेशन को और loan लिमिट ले सकते हैं यहाँ पर पाँच सौ रुपये से लेकर छः हज़ार रुपये तक की, और बिल्कुल इंटरेस्ट फ्री रहेगी, जिसे आप एक महीने बाद चुका सकते हैं।
तो दोस्तों इस तरीके से आप इमरजेंसी के टाइम में freo pay एप्लीकेशन के जरिए इंस्टेंट जो है loan ले सकते हैं, जिसे आप कहीं पर भी क्यू आर कोड में स्कैन करके पे कर सकते हैं या तो फिर अपने ही क्यू आर कोड में स्कैन करके अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर सकते हैं बड़े ही आसानी से, और वो भी इंटरेस्ट फ्री, यानी कि विदाउट इंटरेस्ट के आपको यहाँ पर loan मिल जाती है पूरे एक महीने के लिए। तो चलिए दोस्तों आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को Subscribe जरूर कर लीजिए।